अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Upma की recipe. ये एक ब्रेकफास्ट recipe है। ये झटपट से बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही पौष्टिक होती है, बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है। सूजी से बना हुआ ये ब्रेकफास्ट है। चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले हम यहाँ पे पैन में ले रहे हैं आधा Cup सूजी। सूजी को हमें रोस्ट करना है। हमें सूजी को ड्राई रोस्ट करना है बिना घी के। हम इसे लो मीडियम फ्लेम पे ही ड्राई रोस्ट करेंगे। तब तक करेंगे जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता। हम सूजी को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, हमें इसका बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। हमें इतना ही रोस्ट करना है कि सूजी का कलर हल्का सा चेंज हो जाए और सूजी हमारी रोस्ट भी हो जाए, पक भी जाए। तो ये देखिए यहाँ पे सूजी का कलर चेंज हो चुका है और इसी तरह का कलर लाने तक हमें इसे भूनना है। इससे ज़्यादा हमें इसे ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए हल्की सी हमारी सूजी भुन चुकी है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो सूजी हमारी भुन के रेडी है। अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हम दो छोटे चम्मच, खाने वाले चम्मच घी डालेंगे पैन के अंदर या कढ़ाई के अंदर। तो यहाँ पे मैं घी डाल लेती हूँ दो छोटे चम्मच। इसे आप घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, वरना आप इसे ऑयल में भी बना सकते हैं। मैं इसे घी में बना रही हूँ, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है घी में बनाने से। यहाँ पे मैंने एक मुट्ठी के करीब मूंगफली ली है, इसको मैं इसके अंदर घी के अंदर रोस्ट कर लूँगी। मूंगफली का भी हमें बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। मूंगफली के बाद मैं थोड़े से काजू भी रोस्ट करूँगी। तो हम पहले मूंगफली को रोस्ट करेंगे। काजू बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाते हैं तेल में जाते ही, तो हम मूंगफली के साथ नहीं डालेंगे। दो तीन मिनट मैंने ये मूंगफली को रोस्ट कर लिया है और मूंगफली का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हम ये काजू भी डाल देते हैं और एक से दो मिनट और इसको रोस्ट कर लेते हैं। काजू जो है हमारे जल्दी से फ्राई हो जाते हैं, ऑयल में डालते ही उन पर कलर आ जाता है, इसलिए मैंने बाद में डाले हैं। और मूंगफली जो है थोड़ा सा टाइम लेती है, इसलिए हमने पहले डाली है। तो ये देखिए मूंगफली और हमारे काजू दोनों रोस्ट हो गए हैं। अब इसको निकाल लेते हैं। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं रोस्ट करेंगे, नहीं भूनेंगे, नहीं तो मूंगफली का कलर ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा और वो अच्छा नहीं लगता है दिखने में। तो इसे निकाल लेते हैं। अब बचे हुए घी में हम आधा छोटी चम्मच डाल रहे हैं राई। राई और आधा छोटी चम्मच हम डालेंगे इसमें जीरा। इन दोनों को थोड़ा सा चटकने देंगे। राई को आप पहले अच्छे से चटकने दें, नहीं तो इसमें कड़वा टेस्ट आ जाता है। राई अच्छी तरह से अगर नहीं चटकती है तो, तो राई देखिए चटकने लगी है। इसके बाद हम इसमें डाल दें करी पत्ता। करी पत्ता, curry leave आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, छः सात पत्ते या उससे ज़्यादा या कम कर सकते हैं अपने हिसाब से। अब ये देखिए राई हमारी चटकने शुरू हो गई है। इतना ही हम इसे पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे, बारीक चॉप करके वो ऐड कर लेंगे।
प्याज को हमें बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। प्याज को हम हल्का सा भूनेंगे, हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक ही हम इसे भूनेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। प्याज का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है Upma के अंदर। बाकी कोई चीज़ हम इसमें ऐड नहीं कर रहे हैं, टमाटर वगैरह। तो यहाँ पे हमने इसमें एक हरी मिर्च डाल दी है बारीक कटी हुई। अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप एक हरी मिर्च की जगह दो या तीन डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने यहाँ पे एक हरी मिर्च डाली है, अब इसको भी थोड़ा सा भून लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सब्जियाँ, जो भी आप अपने हिसाब से डालना चाहें। मैं यहाँ पे मटर डाल रही हूँ। मटर और गाजर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है Upma के अंदर। तो मैं इसमें मटर और गाजर ही ऐड कर रही हूँ। और अब इन सब्जियों को हमें एक दो मिनट के लिए भून लेना है, जिससे ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएं। सब्जियों को एक से दो मिनट भूनना है आपको और बाकी हम इसमें पानी डालेंगे, तब ये सब्जियां अच्छी तरह से बॉईल हो जाएंगी। तो अब एक से दो मिनट इसे भूनने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। उससे पहले हम इसमें नमक डाल लेते हैं थोड़ा सा। आधा छोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक डालने से सब्ज़ी हमारी जल्दी गल जाएंगी और आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी हमें कितना डालना है? पानी हमें सूजी का जस्ट डबल डालना है। हमने इसी कप से सूजी ली थी एक कप, तो यहाँ पे दो कप पानी ये मैंने डाल दिए और वन फोर्थ कप पानी हम इसमें और डाल देंगे, जिससे हमारी सब्जियाँ जब बॉईल होंगी तो पानी थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। तो हम इसे सब्जियों को तीन से चार मिनट के लिए पकाना भी है। तो अच्छी तरह से बॉईल आने के बाद मिक्स कर दें और फिर इसे दो से तीन मिनट और पकने दें, जब तक कि सब्जियाँ आपकी अच्छे से गल नहीं जाती। तीन मिनट के लिए मैंने इसे बॉईल कर लिया है। अब हम एक बार गाजर को चेक कर लेंगे। गाजर अगर सॉफ्ट हो गई है तो हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तो मैं स्पून में ले लेती हूँ, उसे हल्का सा पानी डाल के ठंडा कर लेती हूँ और उसके बाद हाथ से तोड़ के देखेंगे हम इसे कि हमारी ये गाजर जो है सॉफ्ट हुई है कि नहीं। तो ये देखिए गाजर हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है। हल्की सी क्रंची भी रहनी चाहिए। अगर आपको सब्जियां बहुत गली हुई पसंद है तो आप इसको बहुत गला सकते हैं, लेकिन हल्का सा क्रंच चाहिए तो बस इसी स्टेज पे आप इसे आ, इसमें सूजी ऐड कर लें। तो अब इसमें हम सूजी ऐड करेंगे। सूजी को हम एक हाथ से ऐड करते जाएंगे और एक हाथ से चलाते जाएंगे। ऐसा करने से सूजी में लम्प्स नहीं पड़ेंगे और बहुत अच्छी तरह से सूजी हमारी मिक्स हो जाएगी। फ्लेम को एकदम लो कर लें इस टाइम पे और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जब मिक्स हो जाएगी तब आप फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे लो फ्लेम करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो तीन मिनट के लिए और पकाएंगे, जब तक इसमें ये पानी है ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए और सूजी हमारी एकदम खिली खिली ना हो जाए। सूजी पानी को एब्जॉर्ब करेगी और सूजी हमारी एकदम खिली खिली हो जाएगी। तो दो से तीन मिनट हम इसे इस तरह से चलाते हुए पका लेंगे। दो मिनट पकाने के बाद ये सूजी हमारी बिल्कुल खिली खिली हो गई है। ये देखिए बहुत ही अच्छी सी खिली खिली हमारी सूजी हो गई है। अब हम इसमें फ्राई की हुई मूंगफली और काजू डाल देंगे और एक मिनट के लिए और चलाते हुए इसे पका लेंगे।
तो बस हमारा Upma रेडी है। एकदम सूजी हमारी खिली खिली हो गई है। अब आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी डाल सकते हैं। मैं इसमें ऊपर से दो छोटे चम्मच देसी घी और ऐड कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। लास्ट में जब आप घी ऐड कर लेते हैं इसमें तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं यहाँ पे दो छोटे चम्मच घी ऐड करूँगी और उसके बाद इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद आप इसे डिश आउट कर सकते हैं। गर्मा गर्म आप इसे सर्व कर सकते हैं। खाने में तो ये बहुत ही लाजवाब होता है और बहुत ही लाइट होता है, इजी टू डाइजेस्ट होता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना के खा सकते हैं। तो ये हमारा Upma बन के रेडी है। इसे हम डिश आउट कर लेंगे। आप चाहें तो ऐसे ही प्लेट में आप सर्व कर लें, चाहें तो इस तरह से बाउल में डाल के और फिर आप इस तरह से आपसे सर्व करें। तो देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। बहुत ही पौष्टिक, बहुत ही हेल्दी Upma बन के रेडी है। ब्रेकफास्ट में बनाएं या जब छोटी मोटी भूख लगे तब बनाएं। बहुत ही हेल्दी recipe है। आप अपने बच्चों को बना के दें। बहुत सारी वेजीज होती हैं तो खाने में हेल्दी के साथ साथ बहुत ही टेस्टी भी होता है। तो आप इस recipe को ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.